ना हथियार, ना मिसाइल, ना कोई सेना, फिर भी Lebanon के अलग अलग हिस्सों में इतने तेज धमाके हुए कि अफरा तफरी का माहौल हो गया। चीख पुकार मच गई, लोग इधर उधर भागने लगे, अपनी जान बचाने के लिए लोग छिपने लगे। ब्लास्ट इतने अचानक और तेज थे कि घरों, सड़कों और बाजारों में लोगों की जेबों और हाथों में पेजर फटने लगे। इस विस्फोट की घटना में अब तक ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है और चार हज़ार से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। Hezbollah का कहना है कि वो इस हमले के लिए Israel को जिम्मेदार मानता है। हालांकि Israel ने इस पर अब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। जानकारी के लिए बता दें कि घायलों में Lebanon में iran के राजदूत भी शामिल हैं। Lebanon सरकार का दावा है कि इन सिलसिलेवार पेजर धमाकों के पीछे Israel का हाथ है। उनका कहना है कि Israel ने चरमपंथी संगठन Hezbollah को निशाना बनाते हुए ब्लास्ट को अंजाम दिया है। इसे Hezbollah के कम्युनिकेशन सिस्टम पर अब तक का सबसे बड़ा हमला बताया जा रहा है। कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि israeli खुफिया एजेंसी मोसाद ने पाँच महीने पहले Hezbollah के पेजरों से छेड़छाड़ कर उसमें विस्फोटक सामग्री फिट की थी। इस पेजरों का इस्तेमाल Hezbollah के लड़ाके अपने कम्युनिकेशन के लिए करते थे। मंगलवार दोपहर तीन बजकर तीस स्थानीय समय अनुसार इन पेजरों को हैक कर ब्लास्ट कर दिया गया। लेकिन अब यहाँ ये समझना भी बेहद जरूरी है कि pager क्या है, जिसके ब्लास्ट होने से ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है और चार हज़ार से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। जानकारी के लिए बता दें कि ये छोटे रेडियो रिसीवर जैसे होते हैं जिसे आप अपने साथ लेकर चल सकते हैं। इसमें हर उपभोक्ता का एक निजी कोड होता है जिसे लोग संदेश भेजने के लिए दूसरों को दे सकते हैं। हर संदेश pager की स्क्रीन पर एक तरफ फ्लैश होता है। बीप की आवाज के साथ फ्लैश होने के चलते इसे बीपर भी कहा जाता है। इसे उन्नीस सौ पचास और साठ के दशक में विकसित किया गया, लेकिन अस्सी के दशक में ये तेजी से लोकप्रिय हुआ, लेकिन मोबाइल फोन ने इसे चलन से बाहर कर दिया। इसके बावजूद pager का इस्तेमाल आज भी पूरी तरह से बंद नहीं हुआ। मगर ये घटना ऐसे समय में हुई जब Israel और gaza पट्टी में सक्रिय संगठन हमास के बीच संघर्ष जारी है। इस तनाव में हजारों लोगों की जान जाने के बाद Hezbollah भी इस युद्ध में कूद गया है। Lebanon और Israel के बीच लगभग हर दिन ही मिसाइल और रॉकेट हमलों की खबर आती है। ऐसा कहा जा रहा है कि यह धमाका Hezbollah की मानसिक स्थिति को बिगाड़ने के लिए किया गया है। Hezbollah के लिए ये वर्षों में सबसे खतरनाक घटना है।